तो गाइस मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं WWE fans network. And guys WWE यानी कि वर्ल्ड रेसलिंग एंटरटेनमेंट जाने वाली है एमवे सेंटर को छोड़ के tropicana field में। अब इतना तो आपको पता चल ही गया होगा। ऐसे में गाइस जो कंस्ट्रक्शन की पिक्स हैं वो सामने आ चुकी हैं, जिससे कि आपको देख के अंदाजा लग जाएगा कि आखिर स्टेज और फिर थंडरडोम कैसा बन रहा है, WWE किस तरीके से डिजाइन कर रही है थंडरडोम को, क्या कुछ चेंजेस होंगे यहाँ पे tropicana field में या फिर नहीं, या फिर एमवे सेंटर जैसा ही लुक रहेगा। सब कुछ मैं आपके साथ आज की इस वीडियो में शेयर करूंगा विथ फोटोज एंड वीडियोज। कुछ अर्ली फोटो और वीडियो भी सामने आई है, तो कंप्लीट डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिल जाएगी, तो आप इस वाली वीडियो को एंड तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे बोलना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड जो बगल में आपको बेल नोटिफिकेशन दिख रहा है उसे आप ऑल पर सेट जरूर करें ताकि आपको ऐसी कमाल की वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिलती रहें। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए अब इस वीडियो को शुरू कर। अब आप सबको तो पता चल ही गया होगा कि डब्ल्यू जो है वो एमवे सेंटर को छोड़ने वाली है, यानी कि जहाँ पे जो थंडरडोम अभी करंटली हमें देखने को मिल रहा है वो दिख रहा है एमवे सेंटर से। लेकिन गाइस कुछ समय बाद डब्ल्यू जो है दिसंबर के मंथ में ही tropicana field में चली जाएगी, जहाँ पे कि हमें पॉसिबली एक नया स्टेज देखने को मिल सकता है। लेकिन गाइस यहाँ पे जॉन एल्बा ने कुछ फोटो शेयर की अपने ट्विटर अकाउंट पे, जो कि आप अभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड ये जो फोटोज हैं वो है tropicana field से, जहाँ पे कि हमें कंस्ट्रक्शन देखने को मिल रहा है डब्ल्यू के नए थंडरडोम का। अब यहाँ पे स्पोर्ट्स कीड़ा का कहना है कि कुछ ज़्यादा चेंजेस हमें नहीं देखने को मिलेंगे, डब्ल्यू जो है वो एमवे सेंटर जैसे ही थंडरडोम बना रही है। हालांकि थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग हो सकता है डब्ल्यू फैंस के लिए, क्योंकि जो tropicana field का लुक है वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है एमवे सेंटर से। तो यहाँ पे डब्ल्यू कुछ ज़्यादा स्पेशल कर सकती थी, लेकिन यहाँ पे स्पोर्ट्स कीड़ा का कहना है कि डब्ल्यू एमवे सेंटर जैसा ही थंडरडोम यहाँ पे भी डिजाइन कर रही है। एंड ये जो वीडियो आप अभी अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं ये जॉन एल्बा ने शेयर की है। बाकी गाइस यही कुछ लुक है अभी थंडरडोम का एंड ये कुछ अर्ली फोटोज एंड वीडियो सामने आई है। बाकी आने वाले टाइम में डब्ल्यू और भी कुछ शेयर कर देगी। एंड आप नीचे कमेंट्स में जरूर बताना कि क्या आप tropicana field में एक नया लुक देखना चाहते थे थंडरडोम का या नहीं। बाकी का ये छोटी सी अपडेट थी जो कि मुझे लगा आपके साथ शेयर कर देनी चाहिए। एंड अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, जितना ज़्यादा हो सके उतना शेयर करें एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बाकी इस वीडियो के लिए इतना ही था, मिलता है अपने नेक्स्ट फिर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।